हाई है एंगलत को बताने वाला हूं एंग्लिस पीकिंग कोर्स के बारे में मैं आप कि लिए लाया हूं एंगलिस पीकिंग ओफर जो कोर्स पहले 499 रुपीस में पर मंथ में होता था वही खॉर्स अब recib अज के लिए ही ओफर है अगर आप अभी इसी वक्त English speaking course को जोईन करना चाहते हो तो आज अभी इसी वक्त जोईन करिए क्योंकि यह offer और सिर्फ आज के लिए valid है और जो course जो चीज में 499 वाले में पढ़ाता हूं वही चीज में 199 वाले में पढ़ाऊंगा मगर यहां पर आपकी एक चीज आरती है आपका लेवल क्या है अगर आपका लेवल कुछ भी हो चाहें वो जियो लेवल हो बेसिक लेवल हो या एडवांस लेवल हो लेकिन फीस का जो इस्ट्रेक्चर है जो 199 रुपीस जो आपसे बोला है वही रहेगा मगर इस ओफर का लाब हुठाने के लिए यह आपको आज ही एडविशन लेना होगा और यह कोर्स दोनों क्लासिस के लिए अभिलेवल है ओनलाइन क्लासिस के लिए या ओफलाइन क्लासिस के लिए और अगर आप इस कोर्स की और भी ज्यादा जानकारी चाहते हो तो मैंने अपना नमबर डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एड़ कर दिया है तो आप मुझे कोल करिए और या मैसेज कर सकते हो मुझे वाटसब कर सकते हो और पुरी जानकारी ले सकते हो और इ से अभी जो इस कोर्स को योईन करते हो तो आप से 199 रुपीज भी पहले नहीं लिए जाएंगे पहले आपको वन वीक की क्लासिस फिरी दी जाएगी मतलब आप एक अपते में ये डिसाइड कर सकते हो कि यार यह वाला कोर्स मेरे लिए है भी या नहीं क्या मैं इस कोर्स को है या नहीं है तो पहली बात यह है यह आपको benefits होने वाला है कि mostly जो इंसिट्यूट में देखा गया है कि वो फ्रेट ट्राइल क्लास नहीं देते पहली जो मोटी फीस ले लेते हैं और चाहें वेसक आप जाओ या ना जाओ इंसिट्यूट में उन्हें कोई फरक नहीं परत होता वस उन्हें अपनी फीस से मतलब होता है यहाँ पर आप से मतलब है आपकी ग्रोस से मतलब है आपको इंग्लिस आई उससे मतलब है और 199 रुपीस का मतलब यह कुछ भी नहीं होता अगर इतने का तो इससे अधर डाटा ही रिचार्ट जोता है मुबाइल में और साथ साथ आपको PDIT-classes फ्री मिलेगी P cs मतलब personality development आपको इसके साथ कोर्स के सासा बिलकुल कराया जगा और personality development में होता क्या है, आपकी body language कैसी होनी चाहिए, आप interview जाते हो तो आपका dress up कैसा होना चाहिए, आपके communication skills कैसे होनी चाहिए, आपको बात करने का तरीका किस से कब कहां कैसे बात करनी है, बहुत साही चीजे आपको बतानी चाहिए, बताएंगे interview को crack कैसे करना है, उसमें क बात, अब आप जी सोच रहोगे किया जी कोर्स का जो duration है, मतलब कितने वक्त का होगा, जी कोर्स होगा, चार से छे मेने का कोर्स होगा, इस दुरान कोई भी English सीख सकता है, मगर वो चाहता हो सीखना तो, देख कोई इंसान चाहेगा, तो हम उसे सिखा सकते हैं, अगर कोई कि भी English नहीं सिखा सकता, I hope आप मेरी बात समझ गए होगे, कि इस कोर्स को, ये कोर्स किस के लिए जो English सीखना चाहता है, और जो कोर्स टाइम पास के लिए करना चाहता है, उसके लिए कोर्स नहीं है, और वो नहीं करें, क्योंकि अपना पैसा वेस्ट करेंगा, जो सच मैं सीखने को मिलेगी जहाँ पे, जो कि आपने अभी तक किसी इंस्सिट्यूट में सीखी नहीं होगी, अब आप सोचरे होगी, ऐसा क्या सिखाने वाला हूँ, अब वो तो आप कोर्स जोइन करोगे, तब ही आपको पता लगेगा, और अब आते हैं हम, इसका, ये मैंने आपक तो पीडी क्लासे फिरी मिलेगें, और तीस सा मोस्ट इंपोडेंट बैने फिट्स यह हैं, मालो आपने यहां से इंग्लिस स्पिकिंग कोर्स किया, अब आप बोलते हो, आपको इंग्लिस आ भी गई, अब किसी वज़े से आपकी कोई जोप लग गई या कुछ ऐसे एड्म भूलें नहीं, या फिर कुछ इंग्लिस स्पिकिंग की कन्वर्स्टेशन आप अच्छे से नहीं कर पातें, तो ऐसी कई साई चीजे होती हैं, तो उसके लिए क्या है, कि आप को यहां पर लाइफ टाइम मेंबर्शिप दी जाएगी, आप यहां से छे मिने का कोर्स करों, आपको लाइफ टाइम मेंबर्शिप दे जाएगी, मतलब इसका मतलब यह है, कि आप अपने कोर्स के बाद भी आप कभी भूल चुके हो यह इंग्लिस को, या कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी समस्याती है, आप जमर जी आकर, ओफ लाइन क्लास में आकर, अपनी क्लास मे कोई सिंगल रुपीज चार्ड नहीं होंगे, यह सबसे बड़ा वेनेफिट्स हैं, इस कोर्स को करने का, और सेम ओनलाइन का है, लेकिन आपको फैसला अभी करना है, आपको डिसीन अभी लेना है, इस कोर्स यह कोर्स आपके लिए सच में जरूरी है, तो आप अभी इसी व तो मुझे तुरंत कमेंट करें, मैं आपको तुरंत रिपलाई करूँगा, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो, तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, एंड शेयर करना ना भूले, और जी हाँ, और बेल आइकन जुरूर दबाएं, क्योंकि जब भी मैं कोई नहीं वीडियो अपलोड करने तो आपको वो वीडियो मिलती रहें, क्योंकि जो भी मैं ओनलाइन या ओफलाइन पढ़ाऊंगा, वही वीडियो मैं आपको अपलोड करता रहूँगा, क्योंकि काफी सारे ऐसे लोग होते हैं, जो इंगली स्पीक्लिंग कोर्स करना तो चाह लेनी हैं, तो इनके पास टाइम ये यह किल पाता, चकर होता है, कुछ हो था हुआ कभी कुछ वोता है, कुछ हो खो होता है, तो सकी लिए मैं जो भी मैं पढ़ाऊंगा वह यूटीब पे अपलोड करो आप के लिए बिल्कुल फिरे रहेगा, उसके कोई चार्जिस नहीं रहेंगे बस आप इंग्लिस सीखिए अपने इंग्लिस को इंप्रूब करिए और कुछ भी डाउट्स हो तो मसे बिंदास पूछिए मैं आपके लिए हमिसा अभी लेवल हूँ हाजिर हूँ और इस वीडियो को जरूर जरूर सब्सक्राइब करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होतो और आप मेरा टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन चाहते होतो थेंक यू सो मच फिर मिलते हैं